तो दोस्तों Xiaomi ने और एक नया फ़ोन लॉन्च कर दिया जिसका नाम है Xiaomi Civi 2, जो हाल ही में चाइना में लॉन्च हुआ है लेकिन इंडिया पे अभी तक आया नहीं, लेकिन आशा करते हुए इंडिया पे जल्द ही आ जाएगा। एंड आज हम उसी Xiaomi Civi 2 का स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि बैटरी, डिस्प्ले, कैमरा और प्रोसेसर जैसे इन चीज़ों पर हम बात करेंगे इस वीडियो पर। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को शुरू करते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मैं कृषाण और Krishan Tech चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बिना समय का वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें इस फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में, तो इस फ़ोन में दिए गए हैं पीछे पॉलीकार्बोनेट डिज़ाइन, जिसमें आपको फिंगरप्रिंट के निशान आसानी से आ जाते हैं और पीछे ट्रिपल कैमरा दिए गए हैं। और सामने की बात करें तो सामने आपको आईफोन 14 के जैसा Dynamic Island देखने को मिलेगा इस Xiaomi Civi 2 phone के अंदर, लेकिन उसके अंदर आपको आईफोन के जैसा इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको बहुत ही खूबसूरत देखने को मिल जाएगा आपको इस फ़ोन के Dynamic Island से। और अभी बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको देखने को मिलेगा 6.55 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, जो 1000 निट्स का पीक ब्राइटनेस है इसमें। तो आपको काफ़ी अच्छे से आपको इस फ़ोन को धूप में भी चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको काफ़ी अच्छे धूप में भी चला चला सकते हैं इस फ़ोन को। तो अभी बात करते हैं इस फ़ोन के बैटरी के बारे में, तो इस फ़ोन में दिए गए 4500 mAh का बैटरी, जिसको चार्ज करेगा 67 वाट की फास्ट चार्जिंग, जो काफ़ी अच्छे से आपको चार्ज स्पीड में भी हो जाएगा और 4000 आपको वन डे चल जाएगा आसानी से, आप अच्छे खासे गेमिंग भी कर सकते हो उसमें। और अभी बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में, तो उस फ़ोन में दिए गए वर्ल्ड का फर्स्ट सेवन जेन वन का प्रोसेसर, जिसको आपको काफ़ी अच्छे से काफ़ी स्पीड है, जिसमें आप अच्छे से गेमिंग भी कर सकते हो। और फाइव फाइव जी प्रोसेसर है तो आप अच्छे से गेमिंग कर सकते हो। और उसका जो प्रोसेसर है वो फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ट है, तो आपको गर्म भी नहीं होगा, काफ़ी ठंडा रहेगा, कोल्ड कोल्ड रहेगा वो प्रोसेसर, और आपका फ़ोन गर्म भी नहीं होगा, अच्छे से गेमिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी बात करें इस फ़ोन के कैमरे के बारे में, तो इस फ़ोन में पीछे दिए गए ट्रिपल कैमरा, जिसका प्राइमरी कैमरा है 50 मेगापिक्सल का और अल्ट्रा वाइड कैमरा है 20 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा, जिसको आप काफ़ी अच्छे से आपका कैमरा भी काफ़ी अच्छा बन जाता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा तो काफ़ी अच्छा आपको इमेज निकल के आ जाएगा। और आप अगर ब्लॉगिंग वगैरह करते हो तो आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिल गया इस फ़ोन में 20 मेगापिक्सल का, और आपको माइक्रो वगैरह माइक्रो शॉट लेने के लिए आपको 2 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। और फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट में आपको डुअल कैमरा दिया गया है थर्टी प्लस थर्टी मेगापिक्सल, यानी थर्टी मेगापिक्सल का जो आपको फ्रंट मेन कैमरा है वो, और थर्टी मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड देखने को मिल रहा है। फ्रंट में भी आपको अल्ट्रा वाइड देखने को मिल रहा है, तो आप अच्छे से ब्लॉगिंग या वीडियो करते तो आपको काफ़ी अच्छा हेल्प हो जाएगा इस अल्ट्रा वाइड की मदद से। दोस्तों इस फ़ोन में तो Dynamic Island दिया गया है, लेकिन उसमें आपको इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, इफेक्ट नहीं है। तो अगर आपको इस फ़ोन में इफेक्ट लगाना है, ठीक आईफोन 14 प्रो या 14 के जैसा लगाना है, तो आपको इस वीडियो ऊपर में आई बटन में दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में भी इस वीडियो का लिंक दे दिया है, जिस वीडियो में मैंने बताया कि इस वीडियो में बताया कि आप कैसे अपना फ़ोन के नॉर्मल फ़ोन पे आप Dynamic Island का इफेक्ट लगा सकते हैं। अगर आपके फ़ोन है तो इस तरह के लगा सकते हैं, तो जाके इस वीडियो को देख सकते हैं और जाके सीख सकते हैं। दोस्तों इस फ़ोन की रैम और स्टोरेज की बात करें तो इस फ़ोन में आपको एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage जो है ना देखने को मिलेगा और eight G B RAM two fifty six storage भी देखने को मिल जाएगा। और ये फ़ोन एंड्रॉइड ट्वेल्व है तो काफ़ी अच्छा है। और अभी बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस के बारे में, क्या प्राइस होगा। अभी चाइना में लॉन्च हुआ तो चाइना में अप्रॉक्स ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास लॉन्च हुआ है। तो इंडिया पे कितने हो सकते हैं, इंडिया पे करीब ट्वेंटी सेवन थाउजेंड या ट्वेंटी एट थाउजेंड के आसपास लॉन्च होगा इस फ़ोन। तो अगर आपको इस तरह के फ़ोन के अपकमिंग फ़ोन यानी आपको देखने के देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस चैनल में आपको अपकमिंग फ़ोन और फ़ोन के बाहर से जो कंपैरिजन होता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और जो बेल आइकन है उसको भी दबा के रखिए ताकि जब भी इस तरह के वीडियो मैं अपलोड करूँ तब आपको तुरंत इस तरह के वीडियो आपको मिल जाए। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।